Hello everyone, welcome to Maths with Pawan Verma. This is me Pawan Verma, your aptitude guide. आज हम लोग, अभी हम लोग मिल रहे हैं daily task का डे सिक्स का सॉल्यूशन करने के लिए, और मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपने इसको सॉल्व किया होगा, राइट। अच्छे क्वेश्चंस थे, आई गेस अच्छे क्वेश्चंस थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम को ना वेस्ट करते हुए। एंड डेली करना है, मैंने बोला था आपको डेली करना है। संडे वन मंडे या दिवाली या गुड फ्राइडे या कोई भी दिन स्किप नहीं करना है। पांच क्वेश्चन के लिए टाइम मैंने निकाला है, मैंने निकाला है अपने लिए, आपको भी करना है। अगर आप, बात वही है कि you don't have to be extreme. बात होती है ना कि भाई हमें कैसे होगा, कोई भी चीज़ कैसे अचीव होगा हमारे लाइफ में, तो कहा जाता है कि you don't have to be extreme, you have to be consistent. Consistency बना बना के रखनी है। तो आई होप कि आप कर रहे होंगे। एंड चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं, right. Coming on next slide, day six daily task का सॉल्यूशन। ओके, और ये बार बार तो मैं कहता ही हूँ कि आपको Telegram Channel ज्वाइन कर लेना चाहिए, आपको daily task वहाँ पे मिल जाया करेगा, या फिर WhatsApp चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। WhatsApp चैनल ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, तो वो चैनल वहाँ भी ज्वाइन कर लेते हो ना, तो आपको daily task का पोस्ट वहाँ पे मिल जाएगा, आप अगर टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कर सकते हैं तो फाइन। और ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक है, like at the rate I underscore Pawan Verma, this is my personal I D. You can follow me there also, you can ask me any question if you want, right. And this is Maths with Pawan Verma Instagram I D, and this is Facebook page Maths with Pawan Verma. तो ज्वाइन कर लो, ज्वाइन कर लो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं सेशन। क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन किस बारे में है, क्या है और किस तरीके से शॉर्टकट में किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें देखेंगे। देखो ये सेशन करने का मतलब क्या है, एक तो क्विक रिवीजन चैप्टर वाइज हो जाएगी, उसके बाद क्या है कि आपको शॉर्टकट प्रोसेस भी पता चलता रहेगा कि भाई शॉर्टकट कैसे किया जा सकता है। तो ये है हमारा पहला क्वेश्चन आज का। तो कहता है कि an article is sold at a loss of eleven whole one by nine percent. Eleven whole one by nine बोल रहा हूँ मैं, लिखा है इलेवन पॉइंट वन वन और इसका मतलब ही होता है eleven whole one by nine, right. और इसका मतलब होता है वन बाई नाइन। ये बात इतना क्लियर हो गया है कि मेरे को पॉइंट की जगह डायरेक्ट फ्रैक्शन दिख जाता है और डायरेक्ट पी वाई क्यू के फॉर्म में दिख जाता है ये कि भाई ऐसा लिखा हुआ है। तो कह रहा है कि article is sold at a loss of 11.11% and another, uh, and other is sold at a profit of 12.5% if the cost price of both the article are same. CP, cost price, क्रय मूल्य, राइट, uh, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य नहीं, हिंदी, हिंदी में पढ़ा नहीं तो हिंदी में थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ मैं। क्रय मूल्य दोनों की बराबर है, समान है। And the difference between selling price is 510, selling price का जो डिफरेंस है वो 510 है। तो फाइंड द कॉस्ट प्राइस, दोनों की कॉस्ट प्राइस सेम है तो you have to find the cost price. तो सिंपल देखो, पहले आर्टिकल की बात करते हैं तो पहले आर्टिकल में हमने लॉस किया था कितना, 11.11% and that is is equal to eleven one by nine, मतलब वन बाई नाइन। दूसरे आर्टिकल की बात करें, दूसरे आर्टिकल में हमने प्रॉफिट किया था 12.5% का, लिखा गया है ये क्वेश्चन में, तो ट्वेल्व एंड हाफ मतलब हो जाता है वन बाई एट। अब ये दो पॉइंट से मुझे ये समझ में आया कि भाई कॉस्ट प्राइस कितना होगा, सेलिंग प्राइस कितना होगा, तो मैं निकालता हूँ। मैं यहाँ पे कॉस्ट प्राइस लिखता हूँ, यहाँ पे मैं सेलिंग प्राइस लिखता हूँ। तो मैं कह रहा कि यहाँ पे लॉस हुआ था ना, तो 9 का आर्टिकल था, सपोज 9 यूनिट का अगर वो आर्टिकल था, 9 उसका कॉस्ट प्राइस था, ये उसका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। तो 1 यूनिट का लॉस हुआ उसको, तो 9 में 1 का लॉस हुआ, तो मैं कहता हूँ 9 का आर्टिकल था, 1 का लॉस हुआ मतलब 8 हो गया, 9 और 8। दूसरे आर्टिकल में प्रॉफिट हुआ था, प्रॉफिट हुआ था कहने का, तो यहाँ पे कह रहा है कि साढ़े बारह परसेंट, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की प्रॉफिट हुई थी, तो यानी कि ट्वेल्व, सॉरी कह रहा है कि एट, एट यूनिट अगर उस आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस है तो उसमें साढ़े बारह परसेंट की प्रॉफिट हुई, मतलब 1 यूनिट की profit, this is profit, this is cost price. तो दूसरे आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस है 8 और उसकी में प्रॉफिट 1 का है, तो मतलब उसको 9 में सेल कर दिया। तो this is the ratio of cost price and selling price of both the article. दोनों आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस की रेशियो निकल गई। अब क्या कह रहा है कि दोनों की कॉस्ट प्राइस जो है ना, यहाँ पे क्वेश्चन में कह रहा है कि दोनों की कॉस्ट प्राइस है इक्वल, दोनों की कॉस्ट प्राइस इक्वल है, तो मुझे और, और बता रहा है कि सेलिंग प्राइस में डिफरेंसेस है 510 रुपये की। तो मैं कह रहा कॉस्ट प्राइस अगर इक्वल है तो कॉस्ट प्राइस, मैं कह रहा कि इस रेशियो को अगर मैं ऐसे देखूं, इस रेशियो को, ये जो रेशियो दिख रही है इसको मैं अगर ऐसे देखूं कि A is to B and cost price ही तो है, और फिर कह रहा है कि कॉस्ट प्राइस ऑफ, uh, दूसरे आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस की बात करें तो ए इज टू सी इस तरीके से है मान लीजिए, तो आप क्या ये दोनों रेशियो को कंबाइन कर सकते हैं? बिल्कुल कंबाइन कर सकते हैं। क्या करें, दोनों को इक्वल करना है, 9 और 8 को, 9 और 8 को इक्वल करना है, तो मैं कह रहा हूँ कि इस, इस, इस वाले रेशियो को 8 से मल्टीप्लाई कर दो और इस वाले रेशियो को 9 से मल्टीप्लाई कर दो। अब कैसे किया, तो मैं कह रहा कि इस वाले रेशियो को इस 8 से मल्टीप्लाई किया और इस वाले रेशियो को इस 9 से मल्टीप्लाई किया, तो इस तरीके से आपको एक कॉस्ट प्राइस जो इक्वल कह रहा है ना वो मिल जाएगा। तो मैं कह रहा कि 8 9 टाइम्स इज 72, ये हो गया 72 और 8 इंटू एट कितना हो जाएगा 64। तो 72 and 64 is the cost price and selling price. इसकी बात करें तो 8 9 टाइम्स is 72 again, right, और 9 into 9 is 81, this is the selling price again. अब हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब कह रहा है कि डिफरेंस बिटवीन सेलिंग प्राइस, तो डिफरेंस बिटवीन सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग प्राइस का दो यूनिट तो दिखाई दे रहा है ना आपको, एक, एक दिख रहा है 64, दूसरा दिख रहा है 81, तो डिफरेंस कितने का दिख रहा है आपको? तो मैं कह रहा डिफरेंस दिख रहा है मेरे को, अ, यहाँ पे सिक्स सेवेंटी सेवन इलेवन और सिक्स, सेवनटीन यूनिट का डिफरेंस दिख रहा है, 17 यूनिट का डिफरेंस दिख रहा है। एंड 17 यूनिट जो है, 17 यूनिट जो है वो है 510 रुपये के बराबर, क्योंकि मुझे बताया गया था कि सेलिंग प्राइस का जो डिफरेंस है वो 510 है। तो ठीक है, तो मुझे क्या बताना है, मुझे बताना है कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस बताना है, तो कॉस्ट प्राइस बताना है तो 72 यूनिट का वैल्यू निकाल लेंगे। तो हम कह रहे हैं 510 डिवाइडेड बाई 17 इंटू 72, बस यही करना था। 17 से इसको कैंसिल करोगे तो 30 टाइम्स आएगा और 72 इंटू 3 टाइम्स करते हैं तो 216 एंड 0, तो this is the cost price. Option C हमारा आंसर हो गया, ऑप्शन सी हमारा आंसर हो गया। अच्छा, यहाँ पे मैं आपसे एक कुछ और पूछूं, मेरे को ये बता कि सेलिंग प्राइस की अगर बात करी जाए तो मुझे बता कि आर्टिकल 1 जो फर्स्ट आर्टिकल थी उसकी सेलिंग प्राइस कितनी थी ये, और दूसरी आर्टिकल की सेलिंग प्राइस कितनी थी ये, दोनों कमेंट करके बताओ कितना आएगा। तो क्वेश्चन ये हमारा वैसे सॉल्व हो चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम आते हैं, आप कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कोई, आ, क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 कहता है कि 15 man working 12 hours a day, 12 hours a day and complete a work in 20 days. 15 man जो हैं 12 घंटे एक दिन का काम करते हैं और 20 दिनों में पूरा का पूरा का पूरा काम को कंप्लीट कर देते हैं। In how many days 12 boys can complete the same work working 10 hours a day, given that efficiency of boy is twice that of a man. Efficiency of, देखो हमें पूछा है कि 12 लड़के 10 घंटे करके करेंगे, कितने दिन में ख़त्म कर देंगे, नंबर ऑफ डेज बताना है। और एक स्टेटमेंट यहाँ पे ऐड कर दिया, यहाँ पे ऐड ये कर दिया कि efficiency of a boy is twice, मतलब बॉय की जो एफिशिएंसी है वो दुगना है अकॉर्डिंग टू मैन। कहने का मतलब कि एक दिन की या एक घंटे की बात करें, अगर मैं ऐसा बोलता हूँ कि एक घंटे की बात करें तो एक घंटे में एक बॉय दो काम करेगा, मतलब दो टॉयज़ बनाएगा, ऐसा समझ लो। तो एक मैन एक ही टॉय बनाएगा, इस तरीके का है। तो एफिशिएंसी गिवन है। तो मैं स्टेटमेंट लिखता हूँ, आंसर लिखता, मतलब इक्वेशन लिखता हूँ। मुझे पता है कि एम वन डी वन, आपको टाइम एंड वर्क में ये बात पता चला होगा, M one D one T one E one, M stands for man, D for days, T for time, E for efficiency is equal to M two D two T two E two. इस तरीके से आप इक्वेशन रख दोगे, सॉल्व कर दोगे। तो एक तरफ मैन वाला इक्वेशन रख दो, एक तरफ बॉय वाला इक्वेशन रख दो और सॉल्व कर दो। तो मैन वाला इक्वेशन मैं पहले रख देता हूँ। हमें पता है कि 15 मैन, तो मैं लिख रहा हूँ 15 man working 12 hours a day, 12 hours a day and 20 दिन में काम को ख़त्म करते हैं। और एफिशिएंसी की बात अगर करी जाए तो एफिशिएंसी ऑफ मैन इज़ 1, ठीक है। अब वही बात काम करना है, जो काम इन्होंने किया था वही काम करना है बॉयज़ को। तो मुझे पता है कि ट्वेल्व बॉयज़, ट्वेल्व बॉयज़, ठीक है, बी लिख ले रहे ऐसे ही, 12 boys complete same work 10 hours a day, 10 घंटे काम करते एक दिन में। और, और उनकी एफिशिएंसी की बात करी जाए तो एफिशिएंसी 10 घंटे काम करते हैं, नंबर ऑफ डेज नहीं पता है, लेकिन उनकी एफिशिएंसी 2 है, एफिशिएंसी 2 है। तो मैंने, हमें नंबर ऑफ डेज निकालनी है, तो नंबर ऑफ डेज को हमने एक्स लिख दिया। अब इसको कैलकुलेट कर दो और आंसर ले आओ, कैलकुलेट कर दो और आंसर ले आओ। तो मैं कह रहा कि कैंसिल कर देते ना, 0 से 0 काट दिए, ठीक है, 12 से 12 काट दिए, और 2 से क्या काट दूँ मैं, तो 2 से 2 को काट देते हैं। तो मेरे को x की वैल्यू क्या आई, x की वैल्यू आ गई 15। तो ये हमारा आंसर हो गया 15, ऑप्शन बी, कि 15 दिन में 12 बॉयज़ काम को ख़त्म कर देंगे, वर्किंग 10 आवर्स डेली, ठीक है। तो this was your question number 2। Coming to the third question of the day. तीसरा क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन को पढ़ो। क्वेश्चन कह रहा है कि Rajni and Divya invested 1,35,000 together, invest किया उन्होंने। The ratio of the profit of both is thirty six is to forty five, thirty six is to forty five के हिसाब से उनकी प्रॉफिट डिवाइड होगी। If Rajni invested for 6 month and Divya invested for 15 months, time दे दिया गया है, तो then find the amount invested by, मतलब दोनों मिला के 1,35,000 इन्वेस्ट कर रहे थे। तो मुझे ये बताना है कि इंडिविजुअली अगर पता करना हो कि रजनी ने कितना इन्वेस्ट किया या दिव्या ने कितना इन्वेस्ट किया, तो आपको वो बताना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं कह रहा कि पार्टनरशिप के, पार्टनरशिप का सवाल है। अब पार्टनरशिप में पूरा रेशियो यूज़ होता है, राइट। तो मैं इस, इस तरह से लिखता हूँ कि suppose that this is Rajni, this is Divya, ठीक है। अब रजनी के इन्वेस्टमेंट को आर मान लेते हैं, दिव्या के इन्वेस्टमेंट को डी मान लेते हैं। और टाइम की बात करें तो टाइम, इन्वेस्टमेंट टाइम की बात करें कि कौन कितना टाइम के लिए इन्वेस्ट कर रहा है, तो रजनी ने 6 मंथ के लिए किया था और दिव्या ने 15 मंथ के लिए किया था। और इस हिसाब से जब वो पैसे आ, मतलब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो प्रॉफिट, उसके बाद क्या होता है, प्रॉफिट होती है। तो प्रॉफिट का रेशियो गिवन है thirty six is to forty five. मैं इतनी सारी चीज़ें लिख रहा हूँ लेकिन आपको इतना करना नहीं है, आपको डायरेक्ट सॉल्व करने की आदत डालनी है, क्योंकि एग्जाम में जब आप बैठोगे तो इतना डिटेल में लिखना नहीं पड़ेगा आपको। अभी समझाने के लिए मैं इतनी सारी चीज़ें लिखता हूँ। <clears throat> तो मेरे को पता है कि thirty six is to forty five आएगा जब इन दोनों का रेशियो निकाला जाए। जब इन दोनों का रेशियो निकाला जाएगा ना तो ये रेशियो आएगा। तो क्या है ना, इक्वेशन बनाओ, इक्वेशन सेट कर दो। इक्वेशन मैं लिखता हूँ, कह रहा हूँ कि, अ, six R divided by fifteen D, है ना, सिक्स आर ये हो गया, फिफ्टीन डी ये हो गया, and this gives me thirty six by forty five. Cancel कर दो जो कैंसिल होता है, कैंसिल कर दो जो कैंसिल होता है, तो सिक्स से सिक्स टाइम्स और फिफ्टीन से थ्री टाइम्स, तो मेरे को आर और डी का रेशियो मिल गया कि भाई आर और डी ने किस हिसाब से पैसे इन्वेस्ट किए, तो सिक्स इज टू थ्री। अब मुझे बताना है कि रजनी ने कितना इन्वेस्ट किया, तो एक लाख पैंतीस हज़ार में सिक्स पार्ट, तो एक लाख पैंतीस हज़ार, one lakh thirty five thousand में सिक्स पार्ट, तो सिक्स पार्ट मतलब total part is nine, total part is nine, six part निकालनी है, तो नाइन से इसको कैंसिल करते हैं, one and forty five is five, fifteen into six, fifteen into six is ninety, मतलब नब्बे हज़ार, नब्बे हज़ार पार्टनर इसने लगाया नब्बे हज़ार रुपये और इसने लगाया फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। तो इस तरीके से दोनों का शेयर भी पता चल गया। मैंने यहाँ पे जीरो जीरो लिखा नहीं था, तो जीरो जीरो आप लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने नहीं लिखा टाइम बचाने के लिए। तो इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी हो गया सॉल्व। क्वेश्चन नंबर फोर पे आता हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है length and breadth of a rectangle are in the ratio five is to three. एक रेक्टेंगल है, ठीक है, इस तरीके से एक रेक्टेंगल है, लेंथ हो गया ये, ब्रेथ हो गया ये, तो कह रहा है कि this is in ratio five is to three. Find the area of a square. Square की एरिया निकालनी है। एरिया ऑफ स्क्वायर कैसे निकलता है? अगर ये सारे साइड बराबर है, होते ही है, तो एरिया इसका निकलता है साइड स्क्वायर, ये बात पता होगा आपको। तो कह रहा है find the area of a square whose sides is two more than the breadth of the rectangle. जो ब्रेथ की वैल्यू होगी उससे दो ज़्यादा होगी उसकी side. Given that the perimeter of a rectangle is thirty two. Perimeter of a rectangle, perimeter of a rectangle क्या होता है? Two into L plus B. तो this is given, this is given like how much, like, uh, thirty two, perimeter is given thirty two, right. तो टू एल का मतलब हो गया फाइव एक्स और बी का मतलब हो गया थ्री एक्स, तो एल प्लस बी मतलब हो गया एट एक्स, और टू इंटू एट एक्स अगर करें तो this is sixteen and this is two, यानी कि एक्स की वैल्यू आ गई टू। एक्स की वैल्यू टू आ गई तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा छः। और मुझे कह रहा था कि साइड जो है ना, जो, जो स्क्वायर है, स्क्वायर की जो साइड है that is two more than breadth, तो ब्रेथ की वैल्यू आ गई है सिक्स, तो टू मोर देन मतलब कितना हो जाएगा एट, एट, तो इसका स्क्वायर कर दो, एट का स्क्वायर मतलब sixty four centimetre square. This is the area of a square, of that square, right. तो इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया, right. Coming to the next question, question number five. <clears throat> Okay, question number five कहता है कि the average age of P Q R is after three year is twenty eight. Average of P plus Q plus R twenty eight है, तो twenty eight three times is that is seventy five plus is eighty four. और ये कब का सम है, P plus Q plus R कब का है, आफ्टर थ्री ईयर। तो प्रेजेंट में आने के लिए तीन तीन साल सब में से माइनस करना पड़ेगा, तो तीन तीन साल सब में से माइनस करना पड़ेगा, यानी कि नाइन माइनस करना पड़ेगा। तो P plus Q plus R का प्रेजेंट एज कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव। एटी फोर में नाइन सब्सट्रैक्ट कर दिया, present sum of present age of P plus Q plus R. तो कहता है ratio of the ages of Q and R is four is to three. Q और आर की जो रेशियो है, राइट, क्यू और आर, देखो तीन लोग हैं, मैं तीनों का लिखता हूँ, P is to Q is to R. तो कह रहा है कि Q एंड आर इनकी रेशियो गिवन है four three, four and three. The age of P is five year more than the age of R. Age of P, P की बात कर रहा है, इसकी बात कर रहा है, तो P की जो एज है वो पाँच साल ज़्यादा है आर से, तो आर का अगर थ्री एक्स है तो ये कितना होगा, थ्री एक्स प्लस फाइव, और ये कितना होगा, ये फोर एक्स। तो इस तरीके से तीनों का रेशियो है। तो मुझे, मुझे जो पूछा है, मुझे पूछ रहा है find the average age of P plus Q six years from now. P plus Q का एवरेज बताइए छः साल के बाद क्या होने वाला है, छः साल के बाद क्या उनकी एवरेज होगी। तो मुझे पता है कि तीनों का सम सेवेंटी फाइव है, तो इन तीनों को ऐड करना, इन तीनों को ऐड कर देते three x four x, three x four x, seven x plus three x, ten x plus five. तो मुझे पता है कि ten x plus five is equal to seventy five, तो ten x is equal to seventy और x is equal to seven, तो एक्स की वैल्यू सेवन आ गई। तो पी का एज कितना हो जाएगा, पी का एज कितना हो जाएगा, पी का एज कितना हो जाएगा, तो हमें पता है कि एक्स का मतलब सेवन है, तो twenty one plus five is twenty six, और पी का बाद क्यू का बोल रहा है, पी एंड क्यू पता करना था ना हमें, तो four into seven is twenty eight. This is the present age of P plus Q, P and Q.
Present age of P and Q, तो मुझे बोल रहा है छः साल के बाद उनकी एवरेज क्या होगी, तो मैं इस पर ट्वेल्व और ऐड कर दूंगा। वैसे अगर मैं इसको ऐड करूँ, twenty six plus twenty eight is like fifty four, fifty four plus twelve, fifty four plus twelve क्यों करूँगा, क्योंकि छः साल ये भी बढ़ जाएगा, छः साल ये भी बढ़ जाएगा, तो टोटल कितना हो जाएगा सिक्सटी, कितना हो जाएगा जी fifty four, twenty six, twenty six, fifty two plus two is fifty four plus sixty six हो जाएगी। सिक्सटी सिक्स डिवाइडेड बाई टू करूँगा तो मेरा एवरेज आ जाएगा थर्टी थ्री। थर्टी थ्री ऑप्शन में नहीं है तो नन ऑफ दिस हमारा आंसर हो जाएगा, नन ऑफ दिस हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव हमने ऐसे सॉल्व कर दिया। तो ये थी आपकी आज की पांच सवाल, ठीक है। एंड कितना टाइम लगता है यार पांच सवाल करने में? कुछ भी टाइम नहीं लगता, कुछ भी टाइम नहीं लगता, ठीक है। तो डोंट, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो don't forget to like the video, like का बटन प्रेस कर दो, हो सके तो कुछ कमेंट करो, तुम तो करोगे नहीं सिर्फ देखोगे, तो कमेंट किया करो और वीडियो को शेयर भी कर दो जो अपने अपने ग्रुप में। हाँ, सब्सक्राइब करो चैनल को और टेलीग्राम को ज्वाइन करो। बार बार एक ही बात रिपीट करनी पड़ती है, मैं ये कुछ दिन तक बोलूँगा, उसके बाद ये बोलना ही बंद कर दूंगा, क्योंकि मैं इरिटेट हो जा रहा हूँ बार बार बोल बोल कर, और तुम कर नहीं रहे हो, तुम वीडियो देख रहे हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। चलो कोई नहीं, ठीक है, thank you, thank you for giving your time. फिर मिलेंगे हम लोग और भी नए क्वेश्चंस के साथ, और भी नए मैं daily task आपको देता रहूँगा। तब तक के लिए ख्याल रखिए। Thank you for giving your time and gives whatever it takes, right, don't forget, जो लगेगा वो लगा दो, जितना समय लगेगा वो लगा दो, बस मन में ये बना के रख लो कि give whatever it takes. Okay, thank you, bye.